आज हम चरक संहिता के मातृशीतीय अध्याय के बारे में चर्चा करेंगे। ये अध्याय किस लिए इम्पोर्टेंट है, पहले इसके बारे में हम जान ले लेते हैं। देखिए, मातृशीतीय अध्याय में हमें दो चीज़ें बहुता देखने को मिलेंगी, एक हमारे आहार के बारे में और दूसरा हमारा दिनचर्या से संबंधित दिनचर्या के बारे में कि हमारा दिनचर्या कैसी हो, हमारा स्वस्थ व्रत कैसा हो। अब ये मातृशीतीय अध्याय में जो प्रथम श्लोक हम देखते हैं उसमें आचार्य चरक ने बताया है कि किसी भी व्यक्ति की आहार का निर्धारण करने से पहले हमें उसके अग्नि के बल का ज्ञात होना ज़रूरी है। अगर उस व्यक्ति का अग्नि का बल अच्छा है तो हम उसके आहार की कल्पना कर सकते हैं। यदि अग्नि बल कमज़ोर है तो हमें उसके लिए भी ध्यान देने की ज़रूरत है। वैसे तो आचार्य चरक ने अग्नि का वर्णन सबसे ज़्यादा गृहिणी अध्याय में चरक चिकित्सा अध्ययन पंद्रहवें चैप्टर में बताया है। वहाँ उन्होंने चार प्रकार की अग्नियों का वर्णन किया है। समाग्नि, तीनों दोषों की साम्यावस्था हो, तीक्ष्णाग्नि पित्त दोष की अधिकता हो, विषमाग्नि वात दोष की अधिकता हो। देखो, वात दोष क्या है? एक लहराती हुई हवा है। जैसे हवा लहराती है, कभी तेज होती है, कभी धीमी होती है। अगर आप ग्राफ पे लहराता हुआ स्ट्रक्चर बनाए, जैसे सांप चलता है, तो कभी उसका एक उभार ऊपर होगा तो एक गर्त दिखेगा। ऐसी कभी उस व्यक्ति को भूख तेज लग सकती है, कभी कम लग सकती है, कभी आहार सुपाच्य होगा तो कभी सुपाच्य नहीं होगा, कभी मल प्रवृत्ति ठीक होगी तो कभी हार्ड स्टूल आएगा, उसको कॉन्स्टिपेशन की समस्या होगी। चौथा हमारे आचार्य चरक ने मंदाग्नि के बारे में बताया है। मंदाग्नि कफ दोष के बाहुल्य के कारण होती है और आप समझ लीजिए कि जब भी मंदाग्नि होगी शरीर में दूषित कफ का निर्माण होगा, दूषित रस धातु का निर्माण होगा और ये दोनों ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं आम दोष के लिए। आम दोष पर आगे कभी भविष्य में हम जब आम दोष का टॉपिक आएगा संहिता के अंदर तब डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्योंकि उसके ऊपर डिस्कस करने के लिए कम से कम एक से डेढ़ घंटा चाहिए। बहुत ब्रॉड टॉपिक है। भागवत संहिता में इसके बारे में एक श्लोक मिलता है, लेकिन उसका जब हम उसका विवरण करने के लिए आगे बढ़ते हैं तो उसमें भी काफ़ी लंबा समय लगता है। तो किसी भी रोगी की अग्नि का महत्व क्यों है? हमें रोगी को भोजन देने से पहले क्यों विचार करना है कि उसकी अग्नि कैसी है कैसी नहीं है? देखिए, कोई व्यक्ति है, जिसकी अग्नि का बारे में हमें ध्यान नहीं है और हम उसको यदि कोई औषधि भी देते हैं और हमें ये भी नहीं मालूम कि उस व्यक्ति की अग्नि मंद है, तो क्या उस औषधि का सुपाच्य होगा? नहीं होगा। पूर्ण रूप से औषधि का पाचन नहीं होगा और उस, उस ड्रग की, उस आयुर्वेदिक मेडिसिन की जो थ्रेशोल्ड वैल्यू है, उस थ्रेशोल्ड वैल्यू पर वो ना जा करके अपना पर्टिकुलर कार्य नहीं कर पाएगी। ऐसे ही हम इस चैप्टर को क्यों इंपॉर्टेंट मानते हैं? आप में से कई स्टूडेंट्स होंगे जो अभी पढ़ रहे हैं, कई प्रैक्टिस कर रहे होंगे और कई लोगों को, कई डॉक्टर्स को काफ़ी समय हो गया होगा प्रैक्टिस करते हुए। आप में से कई ऐसे भी होंगे सुनने वाले जो डॉक्टर्स भी ना हो, फिर भी ये चैप्टर सभी के लिए ज़रूरी होता है। आप में से कुछ वैद्य यदि अभी कॉलेज टाइम में हैं तो उसके सिद्धांतों को अपना करके डाइट चार्ट लोगों को प्रोवाइड कर सकते हैं। डाइट चार्ट प्रोवाइड करके वो अपना नाम, अपना यश और कई लोगों के रोगों का निर्हरण कर सकते हैं। फेसबुक पर अपना पेज बनाइए, यूट्यूब पर अपना चैनल बनाइए, ताकि काफ़ी लोगों तक आप ज्ञान प्रवाह कर सकें। आज बसंत पंचमी के अवसर पर, जो कि ज्ञान देवी का हमारा आज का दिन है, माता सरस्वती का, उस दिन से ही आप इसका शुभारंभ कर दीजिए। आज के समय पर थायराइड हुई, ओबेसिटी हुई, डायबिटीज़ हुई, most of disease, most of NCD, non communicable diseases जो हैं वो सिर्फ एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है। Rheumatic heart disease, cardiovascular disease, coronary artery disease, ये मोस्टली मेटाबॉलिक डिजीज है। लेकिन हम केवल और केवल पैथोजेनेसिस बनाने पर लग जाते हैं, पैथोजेनेसिस बनाने पर लग जाते हैं। देखिए, आहार भी दो प्रकार से होता है, एक शारीरिक आहार और एक मानसिक आहार। आपके आसपास आप जाते हैं, किसी व्यक्ति को आप बताते हैं मैं आयुर्वेदिक वैद्य हूं, और वो आपसे यदि ये कह देता है क्या आयुर्वेद में किस लिए है, आपका तो भविष्य बेकार है, आयुर्वेद का इतना स्कोप नहीं है, और ये सारी चीज़ें आप सभी को सुनने को मिली होंगी, मुझे भी मिलती, मिली थी। लेकिन अगर मैं उस गलत मानसिक आहार को अपने मन में समाहित कर लेता तो का, क्या मैं आज आप लोगों के समक्ष अपनी नॉलेज प्रस्तुत कर पा रहा होता? क्या मैं कई लोगों की लाइफ से क्रिटिकल डिजीजेस को समाप्त कर पा रहा होता? क्या मैं कई लोगों तक स्वास्थ्य प्रदान कर पा रहा होता? बिल्कुल नहीं। लेकिन मैंने एक सही मानसिक आहार को ग्रहण किया। ऐसे ही शारीरिक आहार होता है।
आहार इति इति आहार, जिस चीज़ से हमारे शास्त्रों में कहीं रेफरेंस मिलता है, मुझे एग्जैक्ट ध्यान नहीं आ रहा है, कि जिस वस्तु को हम आहरित कर सकते हैं और वो वस्तु हमारे शरीर का पोषण करती है, शरीर का पालन करती है, तो ये समझ लीजिए कि वो आहार है। फॉर एग्जाम्पल, मैंने आपको लेदर के शूज बनाने के लिए, यानी चमड़े के जूते बनाने के लिए कुछ मटेरियल दिया। आपके पास फैक्ट्री है, बेस्ट से बेस्ट मशीन्स हैं, बेस्ट से बेस्ट वर्कर हैं, आपके पास सारा इंफ्रास्ट्रक्चर है जो उन शूज़ को बनाने के लिए आवश्यक होता है, आपके पास एक्सपीरियंस भी है। बट मैंने आपको चमड़े की जगह पर कपड़ा प्रोवाइड कर दिया या पॉलीथीन प्रोवाइड कर दी या एक्स वाई जेड जो भी प्रोवाइड कर दिया, बट चमड़ा प्रोवाइड नहीं किया। तो क्या आप चमड़े के जूते या लेदर शूज़ मुझे प्रोवाइड कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते। हाँ जी, बिल्कुल नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि मैंने आपको चमड़ा नहीं दिया है। ऐसे ही हमारे शरीर के लिए पोषक द्रव्यों की आवश्यकता होती है, जिसमें मैक्रोन्यूट्रिएंट्स रहते हैं, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स रहते हैं, मेजर एलिमेंट्स रहते हैं, माइनर एलिमेंट्स रहते हैं। मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में सबसे पहले आता है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और लिपिड्स या फैट, जो हम मोस्टली कंज्यूम करते ही करते हैं। लेकिन माइक्रो एलिमेंट्स या इनको एसेंशियल एलिमेंट्स बोलें, जो हमारे बॉडी के अंदर डे टू डे की लाइफ को चला रहे हैं, एंजाइमेटिक रिएक्शंस को देख रहे हैं, हमारी बॉडी के हर स्तर पर जाके काम कर रहे हैं, जिनकी ज़रूरत बहुत ही कम मात्रा में होती है लेकिन आवश्यकता बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है, जिनमें विटामिन्स हुए, मिनरल्स हुए, कई प्रकार के एलिमेंट्स होते हैं जो हमारी बॉडी के लिए आवश्यक होते हैं। अब आज के समय पर ये क्यों ज़रूरी हो जाता है ये अध्याय, आज के समय पर ये क्यों इतना आवश्यक है? क्योंकि आज जो हमारा आहार विहार है वो संपूर्ण आहार विहार हमारा पाश्चात्य शैली, पाश्चात्य सभ्यता से प्रभावित हो चुका है। इतना प्रभावित हो चुका है कि हम फास्ट फूड, बर्गर, पिज्जा या जो भी हो डिफरेंट टाइप्स हो, मैं तो फास्ट फूड का सेवन नहीं करता हूँ, लेकिन शायद आप लोग करते हो, आपके भाई बहन करते हो, तो आपने देखा हो कि यदि वो फास्ट फूड का सेवन दिन रात यदि करें, दिन रात छोड़िए, मैं कहता हूँ वीकली दो से तीन बार भी करते हैं, तो क्या उनकी बॉडी को प्रॉपरली न्यूट्रिशन मिल पाएगा? बिल्कुल नहीं।
जब आप चमड़े की फैक्ट्री को चमड़ा नहीं देंगे तो चमड़े के जूते कहाँ से बना देगी वो? जब आप अपनी बॉडी में अपनी इंटेस्टाइन को, अपने लिवर को, अपने पैंक्रियाज को, अपने स्टमक को आप प्रॉपरली वो न्यूट्रिटिव फूड नहीं दे रहे हैं जिसके अंदर सारे न्यूट्रिशन होने चाहिए। आयुर्वेद की दृष्टि से मैं कहूँ कि षड्रस युक्त आहार नहीं दे रहे हैं, आप संपूर्ण आहार नहीं दे रहे हैं, आप संपूर्ण थाली परोस के नहीं दे रहे हैं और संपूर्ण थाली परोसने के साथ साथ उसमें अच्छी भावनाओं का समावेश नहीं कर रहे हैं, तो क्या उस व्यक्ति के शरीर में उस व्यक्ति को वो भोजन लगने वाला है? और चलो वो भी आपने दे दिया, अब आपको मैं चलो मैंने आपको चमड़ा भी दे दिया, लेकिन आपकी कंपनी की जो मशीन्स हैं वो प्रॉपरली वर्क नहीं कर रही, तो क्या आप बना पाओगे? बिल्कुल नहीं। ठीक इसी प्रकार आपने अगर उस व्यक्ति की अग्नि का परीक्षण नहीं किया, आपने लगे हैं मालपुआ खिलाने के लिए, अभी ये सर्दी का सीजन चल रहा है, इस समय पर आपकी अग्नि तीव्र होती है, आप इस समय मालपुआ खाएं या पराठे खाएं या हलवा खाएं, इजीली आपको डाइजेस्ट हो जाएगा। लेकिन यही अब बसंत ऋतु का आगमन हो चुका है, अब इसके बाद अगर इसी चीज़ को कंटिन्यू करते हैं तो चूंकि पहले बॉडी में जो कफ दोष समाहित है उसका प्रकोप बॉडी में है, सूर्य की गर्मी की वजह से वो विलयत विलयन होकर के आपकी बॉडी में कफ का प्रवाह बढ़ेगा। उस समय आप कफ वर्धक आहार विहार और लेंगे, गुरु भोजन का सेवन करेंगे तो आपको कई रोग हो सकते हैं, बॉडी में आम संचय हो सकता है जो कुछ समय बाद आपको रोग समूह पैदा कर सकता है। अब वही मैं आपसे गर्मियों के सीजन में कहूँ कि आप गुरु भोजन का आहार करें, तो क्या आप गुरु भोजन का आहार करके अपने शरीर को पौष्टिक बना सकते हैं? बिल्कुल नहीं। जो जिस समय पे जो सीजनल फ्रूट्स होते हैं, सीजनल वेजिटेबल्स होते हैं, हमें उनका सेवन करना ज़रूरी है। और हाँ, आहार एक्चुअली में प्राचीन समय पर होता क्या था? प्राचीन समय को अगर हम देखें तो जो भी ज़मीन से, हमारी मातृभूमि से, हमारी हमारी धरती से जो भी पैदा होता था वो हमारे भोजन होता था। अन्न हो, सब्जियां हो, फ्रूट्स हो। लेकिन क्या पनीर, क्या बर्गर, क्या ऐसी चीज़ें हमारी ज़मीन से पैदा होती हैं? क्या अगर मैं पनीर ही पनीर आपको खिलाऊं तो क्या आप पौष्टिक हो सकते हैं? क्या मैं आपको दही दही आपको दिन भर खिलाऊं, क्या आप पौष्टिक हो सकते हैं? तो हमारे शास्त्रों में लिखा है अति सर्वत्र वर्जित, जिस समय जिसकी आवश्यकता है उसका उपयोग करें। हम हमेशा दूध पीते रहते हैं, हमेशा दूध पीते रहते हैं, फिर भी हमारी बॉडी में कैल्शियम की कमी आती है।
अरे जब भाई आप दूध पी रहे हैं तो कैल्शियम की कमी क्यों आनी चाहिए? संपूर्ण आहार बोला गया है। कभी जानवर के बच्चे को देखा है आपने कि पूरी ज़िंदगी भर वो दुग्ध आहार का सेवन करता हो, फिर भी यदि वो किसी कार से अगर टकरा जाए तो कार में स्क्रैच आ जाएंगे, कार टूट जाएगी, लेकिन उसकी हड्डी फिर भी नहीं टूटेगी। 80% चांस है कि उसकी हड्डी में फ्रैक्चर नहीं आएगा। तो उसकी हड्डी इतनी मजबूत कैसे है? कैल्शियम उसकी में आ कहाँ से रहा है? देखिए, जो भी हमारी प्रकृति ने हमें आहार दिया है, ग्रीन वेजिटेबल्स हैं, हरी सब्जियां हैं, सलाद है, इनके अंदर जितनी हमारी बॉडी को आवश्यकता होती है उतना कैल्शियम होता है। बस वो प्रकृति के समीप है। प्रकृति के समीप होने की वजह से उनकी बॉडी पर सनरेज मिलती है और बॉडी में विटामिन डी का जनरेशन होता है, जिसको हम सूर्य स्नान बोलते हैं अपने शास्त्रों की और आयुर्वेद की भाषा में। प्राकृतिक चिकित्सा, जिसको आजकल आयुर्वेद से अलग करके प्राकृतिक चिकित्सा नाम से बेचा जा रहा है इस दुनिया में, क्योंकि हर चीज़ का बिजनेस कर रही है, जो भी चाहता है बिजनेस करने के लिए फिरता है, गवर्नमेंट हो चाहे कोई भी हो। लेकिन हम अपने शास्त्र को पूर्ण रूप से प्रयोग में लाना नहीं चाहते हैं। और जब वो लोग हमारे ही शास्त्र से चीज़ें चुरा करके उपयोग में ला रहे हैं तो हम क्यों नहीं अपने शास्त्र को आगे बढ़ा सकते? तो हमें किसी भी रोगी के उपचार करते वक्त, हमें जैसे पीसीओडी हो गया, ऐसी कई चीज़ें हैं, उस रोगी का उपचार करते वक्त हमें ये ध्यान देना चाहिए कि उसकी अग्नि की कितनी आवश्यकता है। उसकी अग्नि, ऐसे एक, एक प्रिंसिपल है जो हम हाइपोथायरॉयडिज्म में यूज करते हैं, जाठराग्नि इज इक्वल टू धात्वाग्नि is equal to one upon धातु। जाठराग्नि मजबूत होगी तो धात्वाग्नि मजबूत होगी, और धात्वाग्नि मजबूत है जो एक्सेसिव मात्रा में बॉडी में धातु बन रही है वो एक्सेसिव मात्रा में धातु बनना बंद हो जाएंगी। भोजन के भी कई प्रकार से प्रकार बताएं, भोज्य है, भक्ष्य है, चौष्य है, चव्य है, लेह है, पेय है। ये भोजन की कल्पना है, according to age group, according to patient की स्थिति, उस हिसाब से भी आप इनका उपयोग उन्हें करवा सकते हैं। चूंकि ये टॉपिक बहुत बड़ा है तो इस टॉपिक को हम हर समय थोड़ा-थोड़ा करके चरक संहिता से आगे लेते रहेंगे। अगले नेक्स्ट लेक्चर में इसके आगे की और डिटेल पर हम चर्चा करेंगे, तो जुड़े रहिएगा हमसे। संहिता की दुनिया में आपका स्वागत है। हम आपके लिए हैं और आपसे सिर्फ एक उम्मीद करते हैं कि आयुर्वेद आपके हाथों में है, इसके लिए जितना प्रयत्न कर सकते हैं करिए। धन्यवाद।